Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे designer blouse और इसे हम बनाएंगे बोट नेक प्रिंसेस कट पर और 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर दोनों ही फैब्रिक हमने वन वन मीटर लिए हैं और इसकी कटिंग पहले हम पेपर पर करेंगे। तो पहले हम बैक पार्ट की मार्किंग कर रहे हैं। तो शोल्डर है हमारा 14 इंच, उसका हाफ लेना है 7 इंच, तो हमें 7 इंच पे मार्क करना है। 1 इंच डाउन जाएंगे और क्रॉस लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके बाद हमें लेंथ की मार्किंग करनी है, तो लेंथ है हमारी 13 इंच, 1 इंच इसमें प्लस करना है मार्जिन का, तो 14 इंच लेना है। आर्मोल लेंगे हम 6 इंच, यहाँ पर हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे 8.5 इंच और 2 इंच मार्जिन के लिए। वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 28 का फोर्थ पार्ट 7 इंच और 2 इंच मार्जिन के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करना है। यहाँ पे हम नीचे के साइड भी 7 इंच पे मार्क करेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। 1 इंच से आर्मोल के साइड पे गोलाई देते हुए शेप देना है। अब हमें यहाँ पे मार्क करना है 4 इंच पर। लेंथ हम लेंगे 3 इंच। यहाँ पर हम लेंगे 11.5 इंच। एक बॉक्स बनाएंगे, उसमें नेक को ड्रॉ करना है। नेक को हमने ड्रॉ कर दिया। यहाँ से स्टेप से शेप देना है, ये ओपन रहेगा पार्ट। यहाँ से हमें शेप देनी है, तो नीचे के साइड पहले 1 इंच पे मार्क करेंगे, ये इतना पेक रहेगा और फिर ये 6 इंच बचा है, इसका हाफ लिया 3 इंच। विड्थ हमने इसकी 1 इंच रखकर शेप देना है और इस पार्ट को कट करना है।
ये देखिए, तो इस टाइप से हमने इसको कट कर लिया है। बैक का लुक कुछ इस टाइप से आएगा। तो अभी हम फ्रंट की मार्किंग करेंगे पेपर पर ही, क्योंकि फ्रंट में भी हम डिज़ाइन बनाएंगे। सेवन इंच लेना है शोल्डर, वन इंच डाउन जाना है, क्रॉस लाइन ड्रॉ करनी है। आर्महोल ले लेना है सिक्स इंच। चेस्ट का fourth part two inch margin. यहाँ पर हम वन इंच प्लस करेंगे लेंथ में, फिफ्टीन इंच लेना है। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा seven inch, two point five inch dart के लिए और टू इंच मार्जिन के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करना है। आर्महोल थोड़ा अंदर के साइड पर लेकर इस तरीके से शेप देना है। टक्स पॉइंट लेंगे टेन इंच पर, यहाँ से three point seventy five inch, नीचे के साइड से three point twenty five inch, dart two point five inch की यहाँ पर शेप दे देनी है। साइड से भी लाइन को ड्रॉ करना है। प्रिंसेस कट का शेप देना है। यहाँ पर हमने फोर इंच पे मार्क किया है। यहाँ पे टू इंच पे मार्क करेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर लेंथ फाइव इंच रखनी है। यहाँ पर थ्री इंच पे मार्क करेंगे और इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करेंगे। इसे हमें कट करना है। सभी पार्ट्स को इजीली कट कर लेना है।
तो यहाँ पर हमारे थ्री पार्ट्स कट होंगे, फर्स्ट, सेकंड और ये थर्ड। अब इनकी मार्किंग हम लाइनिंग फैब्रिक पर करेंगे। तो सबसे पहले बैक वाला पार्ट रख लेना है और उसके जो चेन है वो हम साइड में लगाएंगे। तो फ्रंट और बैक दोनों सेंटर से पैक होना चाहिए। तो इस तरह से मार्किंग करनी है एज it is. ये वाला पार्ट रखना है और उसमें भी हमें साइड में मार्जिन लेना है। देखिए यहाँ पर मैंने मार्जिन लिया है। ये वाला पार्ट हम यहाँ पर रख कर मार्किंग करेंगे। यहाँ पर प्रिंसेस कट वाले पार्ट को रखकर मार्किंग करेंगे। हाफ इंच इसमें मार्जिन ऐड करना है और ये वाला पार्ट हम यहाँ से कट करेंगे तो इसमें भी हम मार्जिन ऐड करेंगे। स्लीव्स भी कट कर ली है। मेन फैब्रिक पर कट करना है इसको। तो पहले हम स्लीव्स रखेंगे, बैक पार्ट यहाँ पर रख कर कट करना है। इसी तरह से सभी पार्ट्स कट कर लेना है।
तो देखिए हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई, स्टिचिंग करनी है तो हमें यहाँ पर धागे वाली पाइपिंग का यूज़ किया है और यहाँ पर हम अस्तर पर पहले पाइपिंग लगाएंगे। मेन फैब्रिक के ऊपर रखना है और उसको एक बार और स्टिच करना है। साइड में एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट करेंगे, इसको पलटना है। पलटने के बाद साइड से स्टिच कर लेना है। तो दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से कंप्लीट कर लिया है। साइड से हम इसको स्टिच करेंगे और साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे। यहाँ पे हमें डोरी बनानी है और डोरी को यहाँ पर अटैच करना है नेक पर। अब मेन फैब्रिक को राइट साइड पर, उसके ऊपर लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और नेक को स्टिच करेंगे। कट लगा देना है पूरे ही नेक पर और उसको पलट देना है। पलटने के बाद नेक पर स्टिच करेंगे। यहाँ पर स्टिच लगानी है। अब यहाँ पर प्रिंसेस कट वाला जो पार्ट है वहाँ पर हम पाइपिंग लगाएंगे, तो पाइपिंग को स्टिच कर लेना है। दोनों साइड लगा लिया। अब जितना एक्स्ट्रा है उसको हम कट करेंगे और प्रिंसेस कट वाले पार्ट को ज्वाइन करेंगे।
ये देखिए, अब यहाँ से हमको इस तरह से प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच कर लेना है। दूसरा पार्ट भी हम सेम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। नीचे के साइड हम पाइपिंग लगाएंगे तो पाइपिंग को स्टिच कर लेना है। ये हमारा बैक पार्ट है। नेक को हम स्टिच कर लेंगे पहले। स्टिच कर लिया है नेक को, कट करेंगे एक्स्ट्रा फैब्रिक, पूरे ही नेक पर कट लगाना है। ये देखिए, इस तरह से इस पर आयरन करेंगे और यहाँ पर हम इस तरीके से पाइपिंग लगाएंगे। यहाँ पर भी पाइपिंग लगानी है, तो इसको दोनों को हमने स्टिच कर लिया है। यहाँ पर हम इसको इस तरह से स्टिच कर देंगे। तो पिन अप कर लेना है पहले। अब हमें स्टिच कर लेना है, तो स्टिच कर लिया। अब हम शोल्डर को स्टिच करेंगे इस तरह से। शोल्डर को स्टिच करने के बाद स्लीव्स को स्टिच करना है, तो स्लीव्स की कटिंग देख लेते हैं पहले। तो हमने नीचे के साइड पर पाइपिंग लगाकर उसको पलट दिया है। अब इसकी जो स्लीव्स की लेंथ है वो टेन इंच रखनी है। आर्मोल आ रहा है हमारा नाइन इंच। यहाँ से सिक्स पॉइंट फाइव इंच लेना है और शेप देना है।
टू पार्ट्स में फ्रंट के लिए शेप देना है। स्लीव्स को इस तरीके से यहाँ पर ज्वाइन कर देंगे। अब यहाँ पर फिटिंग लगानी है तो चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर, यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट, ऊपर के साइड टू इंच पे मार्क करना है। हमें सिर्फ यहीं तक स्टिच करना है क्योंकि नीचे के साइड हम इसमें चेन लगाएंगे, चेन हम साइड में ही लगाएंगे। स्लीव्स राउंड है टेन, उसका हाफ लेना है फाइव इंच और इस तरह से फिटिंग लगा देनी है। और जहाँ पर चेन लगानी है उसे सिर्फ हम जहाँ पे मार्किंग की है वहीं तक लगाएंगे इसमें स्टिच, सिर्फ यहाँ तक स्टिच कर लिया है। अब हमें यहाँ पे चेन लगानी है तो एक साइड से पूरी इस तरह से लगानी है और दूसरी साइड जब लगाएंगे तो हमें उसे ओवरलैप करके लगानी है। तो देखिए चेन हमारी इस टाइप से लग गई है और ये जो पार्ट्स है इसका वो अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच हो जाएगा। आप एक हुक भी लगा सकते हैं नीचे के साइड पर। तो फ्रेंड्स ये हमारे blouse का फाइनल लुक। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.